नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं कर्क लग्न के बारहों भाव में बुध के प्रभाव को लेकर। अब तक हमारी बातचीत मेष लग्न से लेकर मिथुन लग्न पर्यंत बारहों भाव में बुध के प्रभाव को लेकर हो चुकी है। आज हम कर्क लग्न में बुध के प्रभाव को देखेंगे। इस लग्न में बुध पराक्रम और साथ ही साथ व्यय भाव के मालिक होते हैं। पराक्रमेश बारहों भाव में बैठकर अपना प्रभाव किस प्रकार का देंगे आज हम जानेंगे। कर्क लग्न के लोग भावुक होते हैं, भावना प्रधान होते हैं, भावनाओं में बहने वाले होते हैं। यानी ये लग्न कैसा है तो जल तत्वीय लग्न है। तो सीधी सी बात है कि इस लग्न के जो जातक होते हैं वो थोड़े द्रवित किस्म के होते हैं, बहुत जल्दी भावुक हो जाते हैं। लेकिन कर्क लग्न में बुध पराक्रम के स्वामी होते हैं और बुध हैं मैनेजमेंट के कारक। यानी कि ये कहना चाहता है कि केवल भावुक होने से काम नहीं चलेगा, परिस्थितियों के अनुकूल आचरण करना सीखें, सामंजस्य करना सीखें, ये बहुत जरूरी है। किसी पर भरोसा करके और अपना सब कुछ उसे बता देना, सब कुछ दे देना और बाद में पछताना, ये कर्क लग्न वालों में बहुत ज्यादा देखने को मिलता है। और यहां बुध कहना चाहते हैं कि आपके अंदर सामंजस्य हो, यही आपका पराक्रम है, क्योंकि आपके स्वभाव में औरों को अपने प्रति आकर्षित कर लेना तो है, क्योंकि आप ऐसे भावुक हैं कि आम आपके व्यवहार से लोग आपके साथ जुड़ जाते हैं, लेकिन आप भी उन पर इतना भरोसा कर लेते हैं कि कई बार अपनी सारी बातें, अपनी गुप्त बातें तक बता देते हैं और इसके चलते नुकसान उठाना होता है। तो आपको सामंजस्य करना आना चाहिए, किसके साथ कैसा व्यवहार करना है ये आपको आना चाहिए। कार्यक्रम प्रारंभ करूं उससे पूर्व कल को लेकर, कल का कार्यक्रम, कल जन्म कुंडली का अध्ययन था और कार्यक्रम प्रसारित सुबह आठ बजे हुआ, जिसको लेकर के आप सभी दर्शक आश्चर्यचकित हुए। सब कारण यह हुआ कि मैं पिछले पांच दिनों से गणेश जी की पूजा में व्यस्त था और कल पूर्णाहुति थी, तो सायंकाल में व्यस्त रहने वाला था, इसीलिए कार्यक्रम सुबह ही मैं प्रसारित करवा दिया और इसी के कारण आपको थोड़ी सी परेशानी भी उठानी पड़ी कई दर्शकों को, क्योंकि वो शाम का, शाम के समय इंतजार करते हैं और उनको वीडियो सुबह सुबह मिला, वो समझ नहीं पाए। खैर, पिछले पांच दिनों से अति व्यस्तता के कारण आप लोगों के कमेंट का जवाब भी मैं नहीं दे पा रहा था, सो उसके लिए भी क्षमा प्रार्थी हूं, क्योंकि पूजन जरूरी था। दूसरों को बताते हैं, अपने लिए भी करना अत्यंत आवश्यक होता है, क्योंकि बताएंगे तभी जब खुद करेंगे।
तो अब खाली हो चुका हूं और अब आगे से आपके जो भी कमेंट होंगे उसका जवाब मुझसे आप अवश्य पाएंगे। आइए प्रारंभ करते हैं कर्क लग्न में बुध को। प्रिय दर्शकों, यदि आप कर्क लग्न के हैं और यहां पर बैठे हैं बुध, तो इसका मतलब है कि आपकी कुंडली में पराक्रम और व्यय के मालिक आकर के लग्न में बैठ गए। सीधी सी बात है कि बुध का लग्न में आकर के बैठना, पराक्रमेश का लग्न में आकर के बैठना, वैसे तो कर्क लग्न में बुध सर्वथा कारक ग्रह नहीं है, परंतु वो पराक्रमेश होकर के, पराक्रम के स्वामी होकर के लग्न में बैठे हैं, अतः जातक निश्चय ही भावुक होने के साथ साथ पराक्रमी होगा, व्यय करने वाला होगा, बहुखर्ची होगा, खर्च जातक के बढ़ चढ़ करके होंगे। लेकिन चूंकि इस लग्न में स्वदेश भाव का मालिक शुक्र और विदेश के मालिक बनते हैं बुध, और अगर ये बुध लग्न में बैठे हैं तो मैं ऐसे जातक को कहूंगा कि जीवन काल में सफलता के लिए अपने जन्म स्थान से दूर अथवा विदेश जाइए, वहां जाकर के आपकी सफलता चौगुनी हो जाने वाली है। लग्न में बैठे बुध आपके अंदर मैनेजमेंट की वो कला दे देंगे जिसमें आप हर चीज को बेहतर ढंग से मैनेज कर सकेंगे। यहां बैठे बुध अपनी सातवीं दृष्टि से सप्तम स्थान पर मित्र दृष्टि डालेंगे और आपको व्यापार में जबरदस्त सफलता दिलाने वाले होंगे। दाम्पत्य जीवन को भी वो सुखद बनाने वाले होंगे। यानी यहां बैठ करके बुध आपके दाम्पत्य और व्यापार दोनों को ही वो ठीक ठाक रखने वाले हैं। चूंकि वो पराक्रमेश हैं, अब पराक्रमेश होने के कारण आप प्रत्येक कार्य पराक्रम से करेंगे, हर चीज में पराक्रम जुड़ा होगा। तो सीधी सी बात है, जहां पराक्रम हो वहां सफलता अवश्यम भावी है। चूंकि व्ययेश भी हैं और व्ययेश होकर के लग्न में बैठे हैं, अतः जीवन काल में एक शिकायत अवश्य रहेगी कि पैसा आपके पास नहीं टिकता। लेकिन मैं यहां एक बात बता दूं कि पैसा टिकता नहीं, कोई बात नहीं, आय होते रहेंगे, जाहिर सी बात है आय होगा तभी व्यय बना रहेगा। आ जाइए कुंडली के द्वितीय भाव में, धन भाव में, यहां पर बैठ जाएं बुध तो पराक्रमेश और व्ययेश जाकर के धन भाव में बैठे, अच्छी बात। लेकिन चूंकि ये व्ययेश होकर के धन भाव में बैठे हैं तो पैतृक संपत्ति को लेकर के परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है, कोर्ट कचहरी की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। अपने वाणी पर कंट्रोल रखिए, क्योंकि वाणी का कारक जाकर के बारहवें भाव में बैठा है। बेवजह की परेशानियों में आप अपने आप को डाल लेंगे, बेवजह के झगड़े में अपने आप को आप डाल लेंगे, इससे आपको बहुत बच करके रहना है। यानी कि पराक्रमी तो हैं आप, आप भावुक भी हैं, आप कल्पनाशील हैं, औरों पर विश्वास करते हैं, लेकिन जाकर के बुध बैठे हैं कुंडली के द्वितीय भाव में तो आप बहुत जल्दी क्रोधी भी हो जाते हैं। अपनी वाणी बोलने से पहले तोलते नहीं कि क्या बोलना है, इस पर आपको अवश्य ध्यान रखना होगा। यहां बैठे बुध अपनी सातवीं मित्र दृष्टि डालेंगे कहां पर, तो कुंडली के अष्टम स्थान में, कोई नुकसान नहीं, आयु की वृद्धि इत्यादि करेंगे, उसमें कहीं कोई समस्या नहीं। हां, थोड़ी स्वास्थ्य से संबंधित जिसमें त्वचा जन्य रोग वो दे सकते हैं, लेकिन वो मामूली, कोई बहुत बड़ा रोग वो नहीं देते। आ जाइए कुंडली के पराक्रम भाव में, पराक्रमेश यदि पराक्रम भाव में जाकर के बैठ जाएं अत्यंत श्रेष्ठ है। चूंकि वो व्ययेश होकर के भी बैठे हैं, लेकिन ज्योतिष शास्त्र कहता है कि जब दो भावों के स्वामी अपनी ही किसी राशि में बैठ जाए, जब दो राशियों के स्वामी या दो भावों के स्वामी अपनी ही किसी राशि में बैठते हैं तो अपने दूसरे घर के बल को बढ़ा देते हैं। तो यदि बुध कुंडली में यहां बैठेंगे तो यहां के बल की वृद्धि कर देंगे। यानी इस अवस्था में यदि आप कर्क लग्न के हैं और बुध पराक्रम भाव में स्वगृही होकर के बैठे हैं तो आप पराक्रमी निश्चिंत, निश्चय ही आप पराक्रमी हैं, अपने पराक्रम से सब कुछ हासिल भी कर लेते हैं, लेकिन आपका व्यय बहुत ज्यादा होता है। आप पैसे के लिए हमेशा परेशान रहते हैं, पैसे टिकते नहीं, ये शिकायत आपकी कभी समाप्त नहीं होती। यानी कि व्यय से आप सदैव परेशान रहने वाले हैं। लेकिन चूंकि बुध पराक्रम भाव में स्वगृही होकर के बैठे हैं तो छोटे भाई बहनों के लिए बहुत फायदेमंद होंगे आप, उनको आपसे सदैव लाभ मिलेगा। आपके पराक्रम से आपके करीबी जो रिश्तेदार लोग हैं उनको भी लाभ मिलता रहेगा। अब आ जाइए, यहां बैठे बुध भाग्य भाव पर नीच दृष्टि डालेंगे और यहां पर थोड़ी समस्या उत्पन्न करेंगे। नीच दृष्टि भाग्य भाव पर डालने के कारण वैसे तो आपका भाग्योदय सोलहवें वर्ष में हो चुका है, क्योंकि आपके भाग्येश गुरु हैं, तो भाग्योदय आपका सोलहवें वर्ष में हो चुका है, लेकिन बुध यहां पर नीच दृष्टि डाल रहे हैं, इसके कारण चूंकि बुध के बारे में, बारे में पूर्व में आपको बता चुका हूं कि इनका जो भी प्रभाव होता है वो तुरंत होता है, ये बहुत देर तक इंतजार नहीं कराते। तो अगर आपको बुध की महादशा आए तो बुध अगर भाग्य जनित कोई समस्या उत्पन्न करना चाहेंगे, भाग्य को रोकना चाहेंगे तो वो शुरुआत में ही कर देंगे, बाद के लिए नहीं। यानी सत्रह साल में जो होना है पूर्वार्ध में ही हो जाएगा। लेकिन यहां पर बैठ करके वो भाग्य को देखेंगे तो कहीं ना कहीं आपके पराक्रम के अनुकूल, आपके मेहनत के अनुकूल जितना आपको प्राप्त होना चाहिए आपको प्राप्त नहीं होगा। ये शिकायत आपकी बनी रहेगी। यानी कि संघर्ष जितना आप कर रहे हैं, मेहनत जितना आप कर रहे हैं, प्रयत्न जितना आप कर रहे हैं, सफलता आपको उतनी नहीं मिल रही। इस अवस्था में आपको कहूंगा गणेश जी की आराधना करिएगा। गणेश जी की आराधना से आपको श्रेष्ठ लाभ मिलेगा। गुरु को बलवान बनाइएगा, गुरु को बलवान बना करके आप अपने भाग्य का श्रेष्ठ लाभ ले सकेंगे। आ जाइए कुंडली के सुख भाव में, पराक्रमेश और व्ययेश आकर के मित्र राशि में बैठे हुए हैं, सुख भाव में बैठे हैं और यहां पर बुध बली हो जाते हैं, बलवान हो जाते हैं, कारकत्व के साथ रिजल्ट देते हैं और यहां बैठ करके आपको भूमि भवन का सुख देंगे, मां का सुख दिलाएंगे, व्यापार में लाभ दिलाएंगे। यानी कि वो मित्र भाव में बैठ करके आपको सर्वथा लाभ दिलाने वाले होंगे। यानी यहां बैठे बुध से आपको नुकसान कतई नहीं होने वाला है। चूंकि पराक्रमेश होकर के जाकर के कुंडली के सुख भाव में बैठे हैं तो भूमि भवन वाहन से संबंधित जितने भी सुख एक आम व्यक्ति अपने जीवन काल में कल्पना करता है वो सब आप अपने पराक्रम से अपने जीवन काल में उपलब्ध करा लेंगे। यहां बैठे बुध मंगल के घर पर दृष्टि डालेंगे और मंगल के घर पर दृष्टि डाल करके कार्य क्षेत्र में थोड़ा विघ्न अवश्य ले आएंगे। लेकिन एक बात बता दूं कि विघ्न के बावजूद चूंकि आपके अंदर भावुकता है लेकिन बुध मैनेजमेंट है, तो मैनेजमेंट के कारण थोड़ी परेशानी, लेकिन वही संघर्ष, वही समस्या, वही परेशानी बाद में आपको आगे चल करके सफलता दिलाने वाले बनेगी। आ जाइए कुंडली के पंचम स्थान में, पराक्रमेश और व्ययेश जाकर के कुंडली के पंचम स्थान में बैठ जाएँ तो कैसा फल होगा? तो यहाँ पर देखा जाए तो ये जल तत्वीय राशि और बुध कैसे हैं? तो बुध हैं भूमि तत्व के। जल में जाकर के भूमि तत्व का अगर ग्रह बैठे तो कैसा होगा? तो दोनों में से एक का बलाबल होगा। अगर जल की मात्रा ज्यादा हुई तो जल बाहर निकल आएगा, पृथ्वी अंदर चली जाएगी, भूमि अंदर चली जाएगी। अगर भूमि बलाबल के साथ हुआ, भूमि बलाबल के साथ, तो जल को वो सोख लेगा, यानी दोनों में सामंजस्य हो जाएगा। यहां पर आकर के बैठ जाएँ बुध आपकी कुंडली में तो मंगल के साथ उनकी तात्कालिक मैत्री देख लीजिए। अगर तात्कालिक मैत्री ठीक तो आपको संतान और ज्ञान से लाभ मिलेगा, दिक्कत नहीं होगी। लेकिन अगर तात्कालिक मैत्री नहीं बनती, तात्कालिक मैत्री कई बार बता चुका हूं, तब भी लोग कंफ्यूज होते हैं, तब भी लोग संशय में होते हैं। ग्रह अगर मान लिया जाए कि यहां पर बैठे हैं बुध, तो मंगल यदि जन्म कुंडली में यहां, यहां और यहां, मंगल यदि कर्क लग्न में यहां पर बैठे हैं बुध और मंगल यहां बैठे हो, यहां बैठे हो, यहां बैठे हो, तो ये बुध के साथ उनकी तात्कालिक मैत्री हो गई। और साथ ही साथ अगर मंगल जन्म कुंडली में यहां, यहां और यहां इन तीन भावों में बैठे हों तो भी तात्कालिक मैत्री हो गई। बीच के जो बाकी के घर बचे वहां अगर कहीं बैठते हैं तो ये तात्कालिक शत्रुता हो जाएगी, और तात्कालिक शत्रुता की अवस्था में आपको संतान और ज्ञान दोनों ही पक्षों से कष्ट उठाना पड़ सकता है, परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। यहां बैठे बुध अपनी मित्र दृष्टि लाभ भाव पर डालेंगे। सो मैं पूर्व में कह चुका हूं कि व्यय चूँकि आपका बना रहेगा तो व्यय तभी हो जब आय हो, तो आय के रास्ते बने रहेंगे और साथ ही साथ आय से ही व्यय निरंतर बना रहेगा। अगर यहां बुध तात्कालिक मैत्री में मंगल के साथ हो जाएँ तो आप उच्च कोटि के गणितज्ञ हो सकते हैं, ज्योतिषी हो सकते हैं, आप ऐसे कार्य क्षेत्र में काम कर सकते हैं जहाँ मैनेजमेंट का काम चलता हो, बात से काम चलता हो, यानी लाइजनिंग का काम करके भी आप सफलता हासिल कर सकते हैं, अपनी वाणी से लाभ आप कमा सकते हैं। आ जाइए कुंडली के षष्ठम स्थान में, द्वादशेश और पराक्रमेश आकर के कुंडली के षष्ठम स्थान में बैठ करके, यहाँ से बैठ करके बुध अपने ही घर को देखेंगे और अपने घर को देखने के कारण उस भाव में विशेष बलाबल डाल देंगे। अतः पुनः कहूँगा, पहले तो ये विपरीत राजयोग हुआ, दूसरा कहूँगा जातक को विदेश जाना चाहिए, विदेश जाकर के श्रेष्ठ सफलता हासिल करेगा। चूँकि बारहवें भाव के स्वामी होकर के षष्ठम में गुरु की राशि में बैठे हैं, सो गुरु की राशि यहाँ पर होने के चलते कर्क लग्न के हैं, तो पेट जन्य रोग की संभावना कई बार आपको होती है, ऊपर से त्वचा जन्य रोग की भी ये संभावना दे देंगे। लेकिन चूँकि ये पराक्रमेश होकर के षष्ठम में बैठे हैं, व्ययेश होकर के षष्ठम में बैठे हैं, अतः ऋण से भी, यानी ऐसा जातक अगर ऋण इत्यादि देकर के सूद से ब्याज इत्यादि का काम करके पैसा कमाना चाहता है, धन कमाना चाहता है, तो ये काम कर सकता है। जातक ऋण लेकर के भी सफलता हासिल कर सकता है, ऋण लेकर के भी बुलंदी हासिल कर सकता है। यहाँ बैठे बुध बारहवें भाव को देखेंगे तो व्यय निश्चय ही जीवन काल में होगा, लेकिन आपका व्यय बहुत सही दिशा में जाने वाला है, सही कार्यों में जाने वाला है, आपके हित में इस्तेमाल होने वाला है। आ जाइए कुंडली के सप्तम स्थान में पराक्रमेश और व्ययेश आकर के सप्तम स्थान में बैठे हैं, मित्र राशि में बैठे हैं, लेकिन ये चूंकि व्ययेश भी हैं, अतः कहूंगा कि कुंडली मिलाकर के विवाह हो तो कोई दिक्कत नहीं, अन्यथा दाम्पत्य जीवन में मतभेद की स्थिति शुरू हो जाएगी, दाम्पत्य जीवन में मतभेद होने लगेगा पति पत्नी में। लेकिन यहां बैठे बुध चूंकि मित्र राशि में बैठे हैं और शनि के साथ उनकी मित्रता तात्कालिक मैत्री भी हो जाए तो उस अवस्था में अतिमित्र हो जाएंगे, और अतिमित्र हो जाएं तो आपको दाम्पत्य जीवन में जबरदस्त सुख और साथ ही साथ व्यापार से खूब लाभ जीवन काल में प्राप्त करवाएंगे। यानी यहां बैठे हैं बुध तो करिए व्यापार और पाइए लाभ। चूंकि लग्न को वो देखेंगे तो आपका व्यक्तित्व बहुत आकर्षक हो जाएगा। कुंडली में बुध यहां और यहां, इन दो भावों में बैठ करके आपके व्यक्तित्व को राजकुमार के जैसा बना देंगे, आकर्षक बना देंगे। स्त्रियोचित कोमलता जो चेहरे पर दिखाई पड़ती है स्त्रियों के चेहरे पर, वो पुरुषों के चेहरे पर ऐसा दिखाई पड़ने लगता है। ऐसे लोगों से आम लोग आकर्षित हो जाते हैं। यानी बुध अगर यहां बैठे हैं तो लग्न को देखेंगे, लग्न को देखेंगे तो ये स्थिति उत्पन्न कर देंगे कि आपका चेहरा औरों को आकर्षित करने वाला होगा। यहां बैठेंगे तो भी लगभग यही स्थिति उत्पन्न होगी। यहां बैठ करके बुध लग्न को देखेंगे तो मैं पूर्व में कहा है आप व्यापार करिए, व्यापार इत्यादि से जबरदस्त आपको लाभ मिलने वाला है। आ जाइए कुंडली के अष्टम स्थान में, अष्टम में आकर के बैठे हैं तो ये पुनः विपरीत राजयोग हुआ। यहां से बैठ करके धन भाव को देखेंगे, वाणी के भाव को देखेंगे जिसके वो कारक हैं, और सीधी सी बात है वहां देख करके धन से संबंधित लाभ, वाणी से संबंधित लाभ। हालांकि इन सारी चीजों को पाने में कष्ट बहुत ज्यादा होगा, पराक्रम बहुत ज्यादा इस्तेमाल करना होगा, संघर्ष बहुत ज्यादा होगा। और याद रखिए कि आपके द्वारा किया जाने वाला संघर्ष ही आपके जीवन में सफलता की कुंजी बनने वाली है। यहां बैठे हैं बुध तो निश्चय ही ये विपरीत राजयोग है, लेकिन ऐसे नहीं मिलेगा, संघर्ष कीजिएगा जितना हो सके अधिक से अधिक, क्योंकि ये पराक्रमेश हैं और पराक्रमेश होकर के जाकर के अष्टम में बैठे हैं तो सीधी सी बात है कि संघर्ष से ही आपको अचल संपत्ति, पैतृक संपत्ति आपकी वाणी के द्वारा, आपके ज्ञान के द्वारा, नौकर चाकर इत्यादि सब कुछ प्राप्त होगा, लेकिन संघर्ष से। अब यहां बैठे, अब इसके बाद आ जाइए कुंडली के भाग्य भाव में। यहां बैठे हैं बुध तो एक बात और याद रखिएगा, निश्चय ही अपने शरीर को वजनी नहीं होने दीजिएगा, हेल्थ सुरक्षित रखिएगा, शरीर फैलाइएगा मत, क्योंकि हृदयजन्य रोग की संभावना बढ़ जाएगी, त्वचाजन्य रोग की संभावना बढ़ जाएगी, इसका बहुत ख्याल रखना है। यहां बैठे बुध पर अगर पापग्रह शनि राहु मंगल इत्यादि की दृष्टि पड़ने लगे तो उस अवस्था में स्वास्थ्य में समस्या कई बार देखने को मिलेगी। बड़ा रोग कोई नहीं, छोटे छोटे, जैसे मैंने कहा त्वचाजन्य रोग, कई बार ऐसे ही लोगों को त्वचा में कई तरह की संक्रामक बीमारियां होने लगती हैं, परेशानी होने लगती है, मौसम बदलने भर मात्र से त्वचाजन्य रोग उन्हें होने लगता है, तो इसको देख लेना है। आ जाइए कुंडली के भाग्य भाव में, नीच राशि में बैठे हैं यहां पर बुध, पंद्रह अंश तक तो नीच के हैं, पंद्रह अंश से ऊपर जाएंगे तो नीचत्व से बाहर हो जाएंगे। आगे बढ़िए, अगर गुरु कुंडली में केंद्र में कहीं जाकर के बैठ गए तो इनका नीचत्व भंग होगा।
गुरु यहां पर बैठ गए तो वो खुद नीच राशि में होंगे, नीचत्व तो भंग हम उनका मानेंगे बुध का, लेकिन इसके बावजूद ये बुध फिर कमजोर ही कहे जाएंगे। फिर भी एक बात यहां आपको बताना चाहता हूं कि जब ग्रह नीच राशि में होता है तो इसका यह मतलब नहीं कि वो प्रभावविहीन हो गया, इसका अर्थ है कि वो अपना से श्रेष्ठ परिणाम आपको नहीं दे पा रहा है। भाग्य भाव में बैठे बुध भाग्य को कमजोर करने का कई बार प्रयत्न करेंगे, भाग्य का श्रेष्ठ लाभ आपको नहीं लेने देंगे। यहां बैठ करके वो पराक्रम को अपनी राशि को देखेंगे, नीच राशि में जरूर हैं लेकिन अपनी उच्च की राशि, अपनी स्वराशि को वो देखेंगे, अतः आपको पराक्रमी तो अवश्य बना देंगे। यानी नीच में बैठ करके भी आपको नुकसान नहीं होने वाला। क्यों? क्योंकि मैं एक बात तो साफ शब्दों में कहूं कि अगर आप पराक्रमी हैं तो भाग्य तो चल कर के आएगा, भाग्य तो दौड़ कर के आएगा, भाग्य जाएगा कहां? क्योंकि आप अपने भाग्य के निर्माता खुद हैं। अब यहां बैठे बुध चूंकि पराक्रम को देखेंगे तो जातक अपने पराक्रम के बदौलत हर सुख अपने जीवन काल में हासिल कर लेगा। चूंकि व्ययेश भी हैं और वो जाकर के भाग्य भाव में बैठे हैं, अतः धर्म करिए, धर्म कर्म खूब करिए, बुद्ध के मंत्र का जप करिए, गणेश जी के मंत्र का जप करिए, लाभ प्राप्त होगा। आ जाइए कुंडली के दसम भाव में। दसम भाव में यदि बुध बैठे हुए हैं आपकी कुंडली में तो यहां भी बुध को कारकत्व प्राप्त है। दसम भाव में बैठे हैं, पराक्रमेश होकर के आकर के बैठे हैं, तो अपनी देखी जाए तो मूल उनकी जो राशि है, मूल त्रिकोण राशि है, जिस राशि में वो उच्च के होते हैं, जिस राशि में वो स्वराशि के होते हैं, उससे छठवें आठवें का ये संबंध बना लेंगे, षडाष्टक योग बनाएंगे। लेकिन पराक्रमेश होकर के कर्म में बैठे हैं, अतः छठवें आठवें के संबंध के बावजूद आपके लिए फायदेमंद होगा। परंतु ध्यान ये रखना है कि मंगल का संबंध बुध के साथ तात्कालिक मैत्री में हो जाए, तात्कालिक मैत्री में है तब तो फिर आपके लिए कोई दिक्कत नहीं। जातक अपने पराक्रम से अपने जीवन काल में कर्म के क्षेत्र में उत्तरोत्तर वृद्धि करेगा। यहां बैठे बुध आपको उच्च कोटि का व्यापारी बना देंगे, उच्च कोटि का बिजनेसमैन बना देंगे, और यदि आप नौकरी में हैं तो नौकरी में भी उच्च पदस्थ आपको बनाएंगे, इसमें कोई संशय नहीं, दो राय नहीं है। यहां बैठे बुध अपनी सातवीं दृष्टि कहां डालेंगे तो भूमि भवन वाहन सुख पर डालेंगे। तो ये सारे सुख चूंकि मित्र दृष्टि डाल रहे हैं, तो मित्र दृष्टि डालने के कारण भूमि भवन वाहन से संबंधित सारे सुख आप अपने जीवन काल में हासिल कर सकेंगे। यहां बैठे हैं बुध, यहां बैठे हैं बुध, नीच राशि में हैं। अगर बुध आपकी कुंडली में यहां और यहां इन दोनों भावों में है, यहां कमजोर या तात्कालिक मैत्री उस भाव के भावेश के साथ उनकी बन जाए तो आप ज्योतिष से संबंधित क्षेत्र में जबरदस्त सफलता हासिल करेंगे, क्योंकि आपके अंदर गणितज्ञ बनने का जबरदस्त योग है। इस अवस्था में आप किसी भी तरह के, चूंकि ज्योतिष क्या है, गणना है, गणित है, और इस अवस्था में आपको ये उच्च कोटि के गणितज्ञ बना देंगे। उंगलियों पर गिन करके आप ज्योतिष के ऐसे ऐसे सूत्र बताएंगे कि लोग आश्चर्य में पड़ जाएं। तो यहां बैठ, बैठने के बाद अब आ जाइए कुंडली में लाभ भाव में। लाभ भाव में अति विशिष्ट कारक होते हैं बुध, और आपकी कुंडली में यदि लाभ भाव में मित्र राशि में बैठे हुए हैं तो पहले तो वो पराक्रमेश हैं, दूसरे व्ययेश होकर के जाकर के कुंडली के लाभ भाव में बैठे हैं। अपने पराक्रम से जीवन काल में लाभ तो आपके साथ बना ही रहेगा, चाहे वो व्यापार करके कमाइए, चाहे वो नौकरी करके कमाइए, चाहे वो एक से अधिक काम करके पैसे कमाइए, पैसा आप खूब कमाएँगे अपने जीवन काल में, धन की कमी आपको कभी नहीं होगी। ये अवश्य कहूँगा, व्ययाधिक्य आपको होता रहेगा, लेकिन निश्चिंत रहिए कि व्ययाधिक्य के बावजूद आय चूँकि इस तरह से होती रहेगी, आय के स्रोत इतने ज्यादा आपके जीवन काल में होंगे कि आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं। चूँकि पराक्रमेश लाभ भाव में बैठे हैं तो ऐसा जातक अपने पराक्रम के बदौलत खूब लाभ कमाता है। ऐसा जातक विदेश जाए, देश विदेश की यात्रा करे, काम ऐसा करे जिसमें आवागमन जारी हो, यानी एक जगह बैठ करके काम मत करिए, लगातार यात्रा वाला काम करिए। यात्रा वाला काम करने से आपको लाभ जीवन काल में मिलता रहेगा, यानी पैसे की कमी होगी नहीं। यहां बैठे बुध संतान भाव पर अपनी दृष्टि डालेंगे और संतान भाव पर दृष्टि डाल करके थोड़ी सी परेशानी, क्योंकि मंगल के साथ, अ, इनकी मुख्यतः देखी जाए तो मंगल के साथ नैसर्गिक मित्रता नहीं है, उस अवस्था में संतान से और ज्ञान से थोड़ी परेशानी, थोड़ी, बहुत ज्यादा नहीं, क्योंकि वो मित्र राशि में बैठ करके देख रहे हैं। अतः संतान और ज्ञान के मामले में, ज्ञान के क्षेत्र में नहीं, पढ़ाई के क्षेत्र में शुरुआती दौर में संघर्ष, उसी तरह संतान को लेकर के पहले परेशानी, बाद में फिर संतति भी और बाद में ज्ञान से भी लाभ आपको मिलता रहेगा। आ जाइए कुंडली के बारहवें भाव में, व्ययेश होकर के व्यय भाव में बैठ जाएँ तो पहले तो ये विपरीत योग हुआ, और दूसरा बारहवें भाव में बैठे हैं, पराक्रमेश जाकर के विदेश भाव में बैठे हैं, सो विदेश पुनः जाइए, विदेश जाकर के जबरदस्त सफलता आपको हासिल होने वाली है। बारहवें भाव के स्वामी होकर के बारहवें भाव में बैठे हैं, अतः व्यय से तो आपको चिंतित होने की आवश्यकता नहीं, व्यय कराएँगे तो आय का मार्ग भी ढूंढेंगे। पुनः कहूँगा विपरीत राजयोग है, ऐसे नहीं मिलेगा, संघर्ष कीजिएगा, जितना अधिक से अधिक हो सके संघर्ष करिए। और पुनः कहूँगा कि अगर मौका मिले तो अपने जन्म स्थान से दूर ही रहिएगा और तब संघर्ष करिएगा, विदेश में जाकर के संघर्ष करिएगा। यानी कहूँगा कि यह विपरीत राजयोग ऐसा है जो विदेश ले जाकर के आपको संघर्ष कराएगा और बुलंदी दे देगा आपको, यानी जबरदस्त। यहाँ बैठे बुध अपनी सातवीं दृष्टि ऋण भाव पर डालेंगे, शत्रु भाव पर डालेंगे, स्वगृही होकर के देख रहे हैं, सो शत्रु से, ऋण से आपको तनिक भी चिंतित होने की आवश्यकता नहीं, तनिक भी परेशान होने की आवश्यकता नहीं, इस क्षेत्र से आपको कोई नुकसान होने वाला नहीं है। प्रिय दर्शकों, कर्क लग्न में बुध सर्वथा कारक नहीं होते, अतः इनका रत्न धारण न किया जाए। बुध का मंत्र जपिए, गणेश जी की आराधना करिए। इस अवस्था में आपको गणेश चतुर्थी का व्रत करना चाहिए। इस अवस्था में बुध को बलवान बनाने के लिए बुध के मंत्र का जप करना चाहिए, गणेश जी के मंत्र का जप करना चाहिए, आपके बुध ठीक हो जाएँगे। पन्ना धारण करने की मैं बहुत ज्यादा राय इस लग्न के जातकों को नहीं दूँगा। उदाहरणार्थ मान लीजिए मैं यहाँ आपको पन्ना धारण कराता हूँ तो वो व्ययेश भी हैं, सीधी सी बात है बुध को बल मिलेगा तो आप पराक्रम तो करेंगे, लेकिन आपका व्यय बढ़ेगा। बुध यहां पर, पर बैठ करके अपनी नीच दृष्टि भाग्य भाव पर डालेंगे। आपके पराक्रम के बाद भी आपको संघर्ष करना पड़ रहा है। अब अगर से मैंने बुध को बलवान और बनाया तो आपका संघर्ष बढ़ जाएगा। अतः इस लग्न में आप इनके रत्न को धारण न करें। इस लग्न के जातक ज्यादा से ज्यादा गणेश जी की आराधना करें, लाभ मिलने वाला है। तो प्रिय दर्शकों, आज हमने जाना कर्क लग्न के बारहों भाव में बुध के प्रभाव को। कल हम लोग सिंह लग्न के बारहों भाव में बुध के प्रभाव को जानेंगे। आज का जो प्रश्न मैं आप सबों से पूछने जा रहा हूं, मैं जानता हूं कि इस प्रश्न को आप लोगों ने भुला दिया होगा, बताया हुआ हूं, याद अगर जिन लोगों ने रखा होगा वो अवश्य ही बता सकेंगे। आज का प्रश्न है, मकर राशि में बुध किस अंश से लेकर किस अंश तक कुमार अवस्था में होते हैं? प्रिय दर्शकों, इसके बारे में पूर्व में मैं बता चुका हूं, अगर आप भुला दिए हैं तब तो कोई बात नहीं, कल का इंतजार करिए, मैं कल बताऊंगा। अगर याद है तो जवाब दीजिए, मकर राशि में बुध कितने अंश से लेकर कितने अंश तक कुमार अवस्था में होते हैं? आशा करता हूं जिन लोगों को इस सवाल का जवाब पता होगा तुरंत ही कमेंट में जवाब देंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, कल पुनः हाजिर होऊंगा सिंह लग्न में बुध के प्रभाव को लेकर। नमस्कार।